हेलो गाइज और सब कैसे आप सब चले आज स्टार्ट करते हैं नेस्ट टोपिक गियर का गियर के बारे में इसमें मैं बताऊँ गापको क्या होता है वड़ीज गियर क्लासिफिकेशन ठीक है किस टाइप से उसको क्लासिफाई क्लासिफिकेशन किया गया उसका और इस टॉपिक में गियर जो नॉर्मली हमारे गियर बहुत सारे यूज होते हैं जैसे इस पर गियर हो गया है हैलिकल गियर के बारे मताऊँगा इस प कि पर बेसिक पताएंगे कि ऐसा होता है ताहि का इस पर यह जानकारी हुजाएगी इतनी और में लगता कि यह विडियो देखने के बाद आपको अच्छी कासी जानकारी हुजाएगी और कहीं नहीं मिलेगा दूकर में सब चीजे की तर्म के बारे में आप जानेंगे तर्मिंगे सब चीजे के तर्म के बारे में आप जानेंगे को आप इसको वीडियों को पुरा देखिए त्यांब बेसिक क्या होता है गिर क्या है यह टूठेट तूठेड विल धैट इंगेज अनधर तूठेड़ विल टूठाश्मिट पावरह मोसन घृट मज़ीड पावर्टराश्मेट करने के लिए पूआ अपने आपने जगे वह सब सब से हैं पर अगर आपको चूच करना पड़े कि कौन सा गेर घ्याइ बेल्ट ड्राइव गया और तुमारा चेन ड्राइव हो गया तो ड्रीर जो आपको बेस्ट अकुरिसी देगा क्यों क्यों कि उसमें एक तो यह पॉजिटिव ट्रांस पॉजिटिव इंगेजमेंट होता है ठीक है इसलिप की शिलिप नहीं होता तो स्रिक्शन जो जाता है वो आपने अगर शिलेंडर ले लिया और उस पे उस पे आपने कुछ टूथ बना दिये विल टूथ हे टाइप के टिक है जैसे यहां बना हुआ है यह देखो यह पहले पहले क्या होगा यह एक स्लेंडर होगा और बाद में इसमें ऐसे करके इन दोनों के बीस में जब यह जो गियर है इसके साथ कॉंटेक्ट में आएगा इस टूथ के इस अनदर जो दूसरा गियर है उसके टूथ के इसके दोनों के बीज में इंगेजमेंट होगा तब आपका मोशन ट्रांस्मिट होगा मतलब कि इस साफ्ट का जो मोशन है जो जिस साफ्ट पर ये करेक्ट है इस साफ्ट का मोशन इस साफ्ट को ट्रांस्मिट होगा ठीक है? मतलब कि इस साफ्ट की जो पावर है इस साफ्ट को ट्रांस्मिट होगी यही में पंसर है इसका मतलें क्या हुआ कि कोछ डिस्टैंस पर मिल्ला की ऐसी कुछ कँछ कंडिशन रहे तो हमको यहां पर साफ्ट हो तो आपको क्या लगाना पड़ेगा तोımız गीयर लगाना पड़ेगा तो इस डिरेक्सिं में फोर्स लगाएम ठीक है से करके दूसरा टूसरятьодर के ओपर ऐसे करके कि और दो हो ग्या है अब बात पर क्में किया है है तो शाफ्टे हम 1 एक का इन पर क। तो तो किपे अगर एकसी पोजीशन ऑफ ऑफ डाउक साफ्ट की जो किस पुजीशनπά Brdp अभी दो साफ्ट पैरलेल हैं तो हमने एक करनी जहांकि एकวापनी भावर इसका पनी पाव.' इस आव को ट्रांस्मिट करनी है यह पर गिर लगा दिया और यह पर बी गियर लगा दिया तो यह जब रोटेट करेगा और इस जब टूत से टूत इंगेये होंगे और वो फोर्स अप्लाई करेगा दूसरे बस ao the बीड़ी रोटेट करने लग जाएगा तो मोशन टास्मिट हो गया पावर टास्मिट हो गया और पॉजिटिव इंगेजमेंट होगा ठीक है कोई स्लिप की कंडिशन नहीं होगी इस केस में कोई सिलिप नहीं होगा तो यह बहुत अच्छी एक्कुरेस्टी मतला आपका मतलो ना आइन आइन टी स सयर ननटीई एट पर सिर्षाटर्ट और गया कि पोजिशन और अप्सटेर किस daytime currentlyे इस कोलेशी जाड़손σι और पंडिकुलर है तो से अगर जोच्ट मेन चाहिशन करना एक और दूसरी आफ्तम घोंगा दूनों की जो एक्स कैसी कंदेंड तोनों नहीं है दोनों पैरल्लेल ह döno-staat जूसरे की पर पर पहलुर है इंटर सेक्ट कर रही है यह जै तर पे दोजी आए two- quedar शाब ऑफ हमको हमको जो गएर थी है लेगए कि आप दोनों ऍीटिया या इंटरनल गियर है या ंटियें और की ऑफ झीज़ची वाने हिन्फाइनाइट आप उह है थिक है आगे पता चलेगा इसके आदेश्धं सर्फेस की जो टीथ हैं गियर पर वो कैसे हैं मतलब की स्ट्रेट हैं किसी एंगल पर हैं या है इस्पाइराल है spiral कर रखा है टीथ को उस हिसाब से ठीक है तो इन चारों के हिसाब से classification होता है अगर पहला हम देखें तो position of axis of the shaft की axis of two shaft between which motion of power parallel जैसे मैंने का parallel है intersecting है या non parallel non intersecting है मतलब parallel shaft मतलब की ऐसे हो गई एक gear यहां यह soft की axis जाए यह soft की axis जाए ठीक है यह soft की axis जाए इंटरसेक्टी मतलब की ऐसे और ऐसे कि यह soft की एक axis जाए यह soft की axis जाए इंकी जो axis जाए वो intersect हो रही है non parallel non intersect कि मतलब कि ना तो पैरलल है और नहीं इंट्रसेट कर रही हैं साफ्ट तो ये जो गिर है अगर इंपूट साफ्ट है ठीक है और ये आउट्पूट थै अपिनियन ये देखते हो पीनिय जो छोटा गिर होता है उसको पिनियन केते हैं ग्याद involved अला फेक्षाभ be ठीक तो यह पीन्यर में पर यह रोटेट कर रहा है तह ले इसको रोटेट करएगा और यहाँ से यह प्रेट नियाड गलिया प्yahर इंटर्सेक्ट तब स्यॉत्ध फेज्ज़्ञ जब इस इनिये एक र concept je एक ही प्लेन में को प्लेनर हैं ठीक है एक ही प्लेन में हैं दोनों साफ्ट की एक्सेज और एक यह देखो इसमें क्या है ना तो पैरलल है और ना ही इंटर सेट कर रही है देखो यह कि हमेरे ऐसे अब क्लाशिक कि पैरिफेर्लव लॉस्टिटी ऑफ यह मतलब अगर लोविलाशिटी हम कब कहेंगे जब जो विलॉस्टिफ गेर हैं वह लाज दन थरी मिटर पर सेकेंड हैं और मीडियम विलॉसिटी गियर के तब कहेंगे जब 30-15 मिटर पर सेकेंड उसकी इसे कहते हैं external gear ठीक है यह एक टाइप का इस पर गया रहे है यह motion यह rotate कर रहा है ठीक है यह इस direction में rotate कर रहा है तो यह इस direction में rotate कर रहा है समाज़े तो Mohsen transmit हो रखा है तो यह क्या इस टायब को क्या नहीं कहते है external gearing ओके अब यह होगा internal gearing इसमें देखो क्या है इसमें यह एक गेर है और इन्दर सब्सक्रव से पंप का यहां से ब्रॉड यह इन्टरनल गेर है और इन्टर घिंटर्नल घियर में क्या और यहां से ब्लॉड और समें कि कि internal gearing में जो दोनों gear है वो एक ही direction में rotate करते हैं मतलग कि अगा clockwise rotate कर रहा है तो pinion भी clockwise rotate करेगा और जो बड़ा वाला gear है वो भी clockwise rotate करेगा और external gearing में क्या है कि एक clockwise rotate करेगा gear और दूसरा anti clockwise समझ गए तो यह क्या हो गया internal gearing अब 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 देखों यह है रेक एंड पिनियन रेक एंड पिनियन इसमें क्या है इसमें एक गियर जो है यह एक तो normal gear जो cylinder पर है और एक दूसरा gear जो जिसका जो diameter वो infinite है मतलब कि एक horizontal plate पर हमने teeth काट दिये ऐसे करके एक प्लेट है उस पर हमने teeth काट दिये ठीक है और वो जब आपको यह है काब यूज होता है जवां आपको गठ भण्स से चर् reporting मुशन कर देखों इसमें क्या सकतोरा कि यह हो जिला रहा है कि एक थे वह रो टेट कर रहा है और दूसररे gear को आउनोंक को साफ को ईसको चिर कर रहा है तो हैं डीजा से डूसरे कर सकते हैं रखेंड पिनियन में ठीक है कि अब क्लासिफिकासिक्षिक्षन ऑफ ग्यर आन पोजिशन आफ तीथ मतलब की जो टीछ है वह इस्ट्रेट हैं यह इंकलाइन है यह करुड है ऑड़ की हैं कि से ग along दा एक्स अगर अलॉंग्द एकसे टीत काटते हैं इक साभ्ट का ड्रेक्शन अलॉंग टीत रथा तो अगर श्रेट हो गयं इंग जो धी का जो टी 떠 हमने बनाए हैं में यह व फीव वो एंगिल पर हैं किसकी साफ्ट जो एक्सेज है उसके एंगिल पर हैं और कर्वड मतलब कि हमने उसमें कुछ कर्व दे रखाई गियर पर टीथ में ठीक है अब देखो इस पर गियर के बात करते हैं इस पर गियर में क्या है टीथ on these gears are straight and parallel to the axis of shaft ठीक है तो जो इसमें टीथ होते हैं देखो इसमें जो टीथ होते हैं वो यह इस पर गियर में जो टीथ होते हैं यह मालू मेरी axis है ठीक है यह cylinder है यह axis है तो टीथ on these gears are straight and parallel to the axis of shaft मतलब कि टीथ ऐसे parallel यह axis है स्ट्रेट होते हैं और parallel to the axis of shaft ठीक है और इसमें क्या होता है radial load only radial load ही imposed होता है bearings में क्योंकि दो shaft है मादा एक shaft है उसने इस पर गियर को देखो यहां पर क्या है यह साफ्ट है यह साफ्ट है यह साफ्ट है यह साफ्ट है यह यह क्यों है समाच गहीं तो केवल इस में क्या इस पर गेर में केवल रेडियल लोड अप्लाई हो रहा है इसमें रिड़क्शन रेशियो अप्टू 7 इस्टू 1 हम अचीव कर सकते हैं कोई कि एगर सपीड साथ पे चल लाहा है मतलब किसी अगर किसी कि विलॉसितिव— 7 टाइमस से साथ इंगल मा flour थीक है तो हम उसको उसको उसका रिड़क्शन कर सकते एप्टूब omema मतलब कि इस पीड प्मू रिड़क्शन कर सकते हैं अप्टू 7ज-जब दिग्रीज कर सकते है तो उसका हम डिदक्षन अप्टू उस साथ की विलोसिटी पर वह वह जाल रहा है और आउट्पूट साथ में को चाहिए केवल वन तो हम उसको रिदक्षन कर सकते हैं उसका हमज़ें हाइस्ट इफिशेंसी अगर सारी गियर्स की बात करें चाहिए है लिकल हो कुछी कोई स नइटीञ पर सेट मतलग किसी साब से करने केसे मोशन करने के साब से से और आपका नो देख कोई की टायप और स्लिप नहीं होता था है थी चाहिए पर इसमेंद om isp tummy make noise एंड कि इंक्री इस ट्रस अभें क्यों अब देखो क्या होता यह टीए अ इस टीथ के कॉंटेक्ट में आएगा तो ऐसे डारेक्ट इस डारेक्ट में फोर्स लगाएगा और एक और अगर हाई स्पीड रहेगी तो एक दम से यह टकराया ऐसे करके तो आवाज आती है मतलब कि नॉइज रहता है हमझे नॉइज क्योंकि सदन इंगेजमेंट होता है ना स्दन इंगेजमेंट होगा तो आपका नॉइज रहेगा अब वो नॉइज रहेगा तो उस से क्या होता है व। इस से वाइब्रेशन होगा तो आपकी जो मसीन है व हम वाइबरेट करेंगी तो उससे और भी चीज़े ग्लेशां हो जायेगा और उसे मतला का च़्ृड़क् उस हिसाब से नौइज इंगीजमेंट इस पर गेर में रहता है ठीक है यह दो बात होगा इस पर गेर की अब बात करते हैं है यह जो इसमें टीथ जो होते हैं इंकलाइन टू दा एक्सेज ऑफ दा साफ्ट ठीक है यह इंकलाइन है मतला अगर मैं यह मेरी एक्सेज हो गई ठीक है तो यह इंकलाइन ऐसे हैं अब आप देखोंगे इस एंगिल रहते हैं और इसमें तो है यह ऑ्रीक यह कि वह दहता है जैसे माने बता है पर इसमें थ्रश्ट लोड भी लगता है क्यों अब आप देखोगे इस एंगिल पर हो गया और एक्सेज आपकी यह है तो इसके दो अब जब यह इंगेज होंगे दो हैलिकल गियर इंगेज होंगे तो उसमें दो कम इसके दो कम निकल गाएंगे एक तो एक्सेल कंपोनेंट के वह रेडेल लोड देगा साफ पर और जो एक्सेल कंपोनेंट थरश्ट लोड देगा तो इसमें क्या होता है कि इनमें जो बीयरिंग होती हैं उनमें रेडेल लोड दोनों लगते हैं है ठीक है पर इसमें क्या है कि टी थार लॉंगर सो कैरी हाइर लोड दैन इस पर गियर्स एंड इस्मूतर और क्वाइटर क्या होता है कि इस पर गियर है लिकल गियर में अब देखो अब कोई भी चीज है अब थोड़ा सभी उसको इंकलाइन कर दोगे इंकंपेरिजन टू यह देखो यहां पर आपको दिख रहा होगा मैं एक स्ट्रेट लाइन बना रहा हूं और एक इसी इतने ही एरिया में मैं इतने ही पोर्शन में एक हैलिकल लाइन तो अगर आप देखो है तो इससे क्या होता है कि यह हायर लोड जो इस पर के कंपेरिजन में हायर लोड कैपिसिटी रख सकता है और स्मूथर और क्वाइटर होता है क्योंकि हैलिकल गेर में क्या होता है कि इंगेजमेंट होता है है अब इस पर गेर में क्या था कि सटन इंगेजमेंट इस पर ग के अराम धीरे-धीरे से इंगेजमेंट होता है महाले कि हैरिक्शन में अब देखो एसमें यह की Ben gonna यह यह किर एक इसको कहते हैं। अब अपना लेफष्टन की गाज रखोंगे अगर वह किसे कर तो अगरवा ऐसे से बना रहा था तो यह लेफट इन एक अर अभर वह वह ऐसा सरी बना रहे है राइट है को अब डो हेलिकल अब दो है जादर गिर तो जब करेंगे जब दो परलल साफ्ट वहोंगी खुट होता है क्वाइट रोप्रेशन होता है तो रिड़क्षिन रेड़ेटर देज स्पर में जाधा होगा अगर कोई input shaft और उसमें helical gear लगा है वो 10 की speed से rotate कर रहा है तो अगर हमको 1 का speed rotation चाहिए 10 की speed वाले का और तो उसमें हम helical gear लगाएंगे ठीक है higher load ले सकता है smoother operation है quieter operation है ठीक है अब आताती है herring bone और double helical gear की कि यहां पर देको यहां पर साफ्ट है यहां पर double helical लगा रहें यह साफ्ट है और यहां पर हमने डवल मेрат यह एंगिल पर यह दूसरा एंगिल में तो 2 है जादा मजबूरी कहती कि उसमें जो थ्रश लोड ता वो ज्यादा आ रहा था अब थ्रश लोड जा रहा था था तो बेरिंग आपको देखना पड़ेगा कि अब महला साफ्ट की एक्सेस की डायक्सिन में ज्यादा लोड लगेगा तो ज्यादा मुसीबत हो जाएगी तो इ अगर आप उसके स्केल्टन देखोगे उसका अगर सेप देखोगे तो वह इसी टाइप का होता है है कि जो एक्सेल थ्रश लोड आ रहा है उसको हटाना नगल करना पर बनाने पर मैनुफेक्ट्रिंग मैनुफेक्ट्रिंग का अंतर है कि कहीं कहीं आपको दिखा देगा कि जो यह एक हैलिक्स यह है और इन दोनों के बीच में थोड़ा सा गया देता है वह मैनुफेक्ट्रिंग के अनुसार है कि अगर आप ऐसा कोई टूल है जिसको भाई जो कंप्लीट एक बारी में यह हैलिकल नहीं बना पा रहा है तो वह क है तो वही कहते है डबल हेलिकल यह है रिंग बोन के रहे है ओके यह देखो अब मैं यहां पर आपको दिखा रहा हूं यह कैसे वर्क करता है यह देखो यहां पर वर्क कर रहा है यह डबल हेलिकल यहां पर साफ्ट है यह भी डबल हेलिकल डबल हेलिकल यहां पर डबल हेलिकल यह वर्क हो रहा है ठीक है यह देखो ठीक है बहुत भाड़ी भाड़ी मसीनें में लगा होता है जहां पर हमको higher speed deduction चाहिए होता है काफी भाड़ी जो जहां पर हमको अच्छा यहां पर बड़ी बड़ी मसीने होती है वहां हम double electrical उस्ट करते हैं तीक है अब आते हैं बेवल गेर की जहां पर दो साफ्ट मतलब बेवल गेर कहां यूज होता है एक तो इंका जो ब्लैंक होता है इस इस फॉर्म में इसका ब्लैंक रहता है तो हम टीथ फिर उस हिसाप से को यहां इता है इस फॉर्म में रहता है जिए इंटरसेक्ट कर रही हो इंटरसेक्टिंग साफ्ट साफ्ट की एकसे इंटरसेक्ट और तो इसलिए जहां पर आपको ऐसी मुसीवत आ गए कि आप इस पर गियर जहां पर नहीं है तो वहां पर आप इस पर गियर यूज नहीं कर पा रहे हैं तो आपको वहां पर पर क्या होता है इसमें कोन से तो उसी में करते से जिस में पैसे ब्लतर इंगिल में कासिज तो state और दिख रहा है पर पर यहां पर थोड़ा एंगिल पर है तो जब यह फोर्स लगाएगा तो उसका कोई ना कोई पर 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 यह फोर्स लग रहा है कोई थोड़ा सा भी आइगल माघरा फोर्स लग रहा है तो तो पर निकल के आएगा है तो थ्रस्ट लोड और डियुल दोनों बीख पर लगते हैं त्रांस्मिट पावार बीट्वीट्वीं तो इंटरसेक्टिंग साफ अप तो एट इस टीट कटे हैं वह इंस्ट्रेट है अब आगे देखोज जीरोल बेवल गया जीशन जीरोल बेवल इसमें जो टीट होते हैं वैसी सेम आखाई टीथ अर कर्वड अलोंग दा साफ्ट कर्वड थोड़ा सा कर्वडी थोड़ा साफ्ट कर्व रहता है तीज़ बत सपयरल एंगल जिरो मीज थरस्ट लोड मैं लगता है उसम लगता है जैसा iyi अजा मतलब कि थोली थोड़ा सा न्यायी इत्ना कर्वंि रहता कि वह एंगिल बना ले साफ की एक्सेस से हम इसको हैलिकल बेवल लाइक बेवर गेर नहीं कहेंगे जिरोल बेवल गेर तब ही कहा गया इसको क्यों कि थोड़ा है थोड़ा सा क्या कर्व तो बनाता है पर एंगिल उतना नहीं बनाता कि वह एंगिल बना ले साफ की एक्सेस से ठी करेंशन यह जाshare सब पर जो एकुन हैं तो इंगल था तो वहां पर हमारा debateuk क्वेंशन name करेंश्ति ठीक आझे और नॉइज्डल काम गय था तो यह सब चीजों को दिन ध्याना में रखते हूः क्योंकि हमें डिजयन को और इंपुल करना है थोड़ा सा कैसे करें थीख है सारी कंडिजन से मैं यह पर थोड़ा नॉज लिवल कम जाता है ठीक है रिडेक्शं रिखे उतना ही रहता है एक डिच्ट वन सबस्य मैं पर कह होता है हमको नॉज लेवल होटा कम करना है पावर पा बना यह थोड़ा सा करवें अब इस्पारल और हैलिकल बेवल गियर या है लिकल बीवर गियर थी वह है है वह हैलिकल गिए की तरह है थांफ की एक्से से एंगिल बनाता है थीक है मोच्ट कॉम्पलेक्स फो में बेवल गे केरिंग हाई लोड़ कैपेसिटी अध हाई पावर केपिसिटी उसके ची आती है और वह हाई स्पीड पे रोटेट भी करने लग जाता है तिक आपको दिख रहा है कि यह इस पाइज जीरोल बेवल गियर से तो इसका जो एंगिल है वह कुछ जादा ही है ठीक है इसका मतलब साफ्ट ने एक्सेस से कुछ इसने एंगिल ब पड़ा तो उसमें भी हमको भी जाइन कुरूब करना पड़े गा उसमें भी स्टेट टीथ वाला होगा है लेकल्टीथ होगा कर्व टीथ होगा जैसे पेरलल साफ्ट के केस में था था अब अब बात आती है हाईपर बोलोड ही अब हाइपर बोलोड कहां यूज होते हैं अ क fırको इंटर सेक्टिंग और नओन पैरलव। नहीं है इससने चिकलुर्ड तो इससे के लिए खाकरूंग की improvement to the yield of06 deixarनी दो कुन कि अब चाहते हैं कि मैं धियर 6 करूं पर साफ हमारी क्या है pan a canyon-2 to him a gider कैसे यूज करूओ तो उसी साफिसे का डिज्छान करना पड़ेगा 돼 क्योंकि अगर यज्छाथे की में यह इसक धनाता Ooh तो आपको उसके लिए अलग डिजाइं करना पड़ेगा तो पहले वो जो पुप फंडा आता है वो कैसे करेंगे वो आता है हाइपर बोलोईट से हाइपर बोलोईट क्या होता है इस हम कहते हैं इस्क्यू साफ्ट इस्क्यू लाइन यह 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 बीडियो देखना इसमें आप सब्सक्राइजी आप दाऊंगा देखो इसमें क्या है यह एक लाइन है उसने इससे क्या था वो क्या था हाइपर बोलोईट कैसे पहले हम सीख रहे हैं हाइपर बोलोईट कैसे फॉर्म होता है हैं उसका क्या यू जाएगा इन सब चीज़ों में तो हाइपर बॉल्वड इस दा सॉलिड फॉर्म भाई एक छ resil है को हम करते हैं रिवाल्विद्ट एक एककी तविक ओर स्वाल्वींग स्ट्रीट लाइन को रेंगे अर्फेट जो इस एक्स सेड्स कराके नहीं स्ट्रेट लाइन को रोटेट कर आएंगे ती एविपोइंट ओं दा लौइन रिमें एट कॉंस्टेंट डिस्टन्स फ्रॉंब्ध फ्रों बेर एक सेज वह ही देखो अब देखो अब यह सर्केल में रोटेट कर रहा है उर वाला पॉइंट इसका और नीचे वाला पॉइंट भी एक सर्किल में रोटेट कर रहा है और ये बीच वाला पॉइंट भी एक सर्किल में रोटेट कर रहा है अब जब ये सब के सब एक सर्किल में रोटेट कर रहे हैं तो भाई वो किसका मतलब की और ये एकसे सेंटर पर है तो इसका मतलब इस एकसे से इसकी जितने भी सारे point हैं, वो same distance पर होंगे, ठीक है, ये एक circle में rotate करेगा अब देखना, ये भी एक circle में rotate करेगा और ये भी एक circle में rotate करेगा, ये point भी, तो सारे के सारे point इस line पर हैं, वो इस axis से same distance पर होंगे, ठीक है, तो ये एक बनाता है solid, जब आप इसको rotate कराओंगे, तो ये एक solid shape बनाता है, ठीक है, देखो, ये rotate कर रहा है, सारी point देखना, सारे के सारे point यहाँ पर भी, इस point पर भी, इस point पर भी, इस point पर भी, इस point पर भी, same, एक ही circle में rotate करेंगे, मतलब ये भी circle में rotate कर रहा है, ये circle में, अब चाहिए circle का diameter अलग-अलग हो, पर rotate, same circle में कर यहां से होते हुए यहां से तो इसका मतलब क्या हुआ कि यह जो लाइन है इस ट्रेट लाइन इस ट्रेट लाइन है इस कितनी भी इंडा लाइन करो हुआ करो यह तक सारी की सारी स्ट्रेट लाइन है इसकी एकसे料 से यह एकसेज है सेंडर से घूजर रहे है सें सेंबर ने सेवाय के इन के रॉतेट करने से जो एक सॉलिड़ वनता है जो एक सॉलिड़ वनता है उसको हम कहते हैהו थीग है अब यह जो स्ट्रेट लाइन है आप। कैसी भी ड्राओ करो तो मैंने यहां क्या कहा तो आप यहां से होते हुए कैसी भी स्टेट लाइन डाउ करो तो अगर आप इन स्ट्रेट लाइन को तीथ मान लो ठीक है मैंने ड्रॉ करी यह मैंने ड्रॉ करी इन स्ट्रेट लाइन को एक टीथ की तरह मानो कि मैंने टीथ का सेब दे दिया इस स्ट्रेट लाइन को ठीक है तो दो गियर मैंने ऐसे ही बना दी यह दो हाइपर बॉलाइड बनाए मैंने दो हाइपर बॉलाइड ब इस टाइप का बनेगा इस टाइप का हाइपर बोलोईड बनेगा यह एक हाइपर बोलोईड है और यह नीचे वाला एक हाइपर बोलोईड है ठीक है तो यह जब दोनों हाइपर बोलोईड बन गए क्योंकि मैंने क्या कहा यह जो लाइन है यह वही लाइन है यह जितने भी है है ना यह सारी वही लाइन है जिनको आप रोटेट करों तो यह अनर बनाते हैं तो यह बनाया नहीं बनाया तो इन लाइन सो हम आप ने गियर के टीथ के फॉर्म में काटा और नीचे वाले को भी टीथ के फॉर्म में काटा अब जब दोनों आप एक ही बना रहे हो तो दोनों को रोटेट करोंगे तो रोटेट होंगे दोनों को कॉम्बीनेट करोंगे देखो देखो नीचे उपर वाले को रोटेट करो त तो यह हो गया है hyperboloid तो इसका यूज्ज है तो यह वोज चीज़े हैं जब आपकी कि सांफ इस में देखो कि इसमें देखो ऑफ इंटरसेक्ट है ये एक सांफ है ये एक सांफ है और नीचे इसे वाला portion का यह shaft है, इंटरसेक्ट नहीं नहीं कर रही है, और पैरलल भी नहीं है, तो यह फिर हमारा का साया है, यह hyperboloid concept इसमें हमने फिर, इस concept से हमने फिर gear design करें, इस concept से, इस concept को लेकर, घर डिजाइं करें, इस concept को लेकर, इस concept को लेकर, जिसमें, साफ्ट नान इंटरसेक्ट हुती है और नॉब पर्लल होती है ठिक है तो इस ही इनी में इसे कई सारे क्यार है एक कि डिजाइण हमको है तो सबसे पेला कि क्यों मैं यह को इर इस सबसे पैला है ग protect गतल पें कि अब पेल्य कहले के मतलब कि जो इसमें मेंने कहा नयों दिखो ये वाला जो पॉर्शन आपको डिख yout47 इंडही यह एक सब्सक्राम समय यह और फैरलल भी नहीं सब्सक्राइब सब्सक्राइब हैं हैधि टिर्थन करद्या मनेच हैं जल कोisen ब्सक्यूं मतलेद फॉक्ष Clean प्रतार है जो फ्रतार हो गिंगेज़ करेंगे तो उनकी जो लाइन होगी वो ना तो इंट्रक्सेट करेंगी और नाही पैरलल हो जाल होगी कि तो इस है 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 यह एक परिंख़ करते हैं नौन इंट्रसेक्टिंग साप्था होती है प्रश्ट्राप्षिए बहुत अच्छा होता है हन्रेश टू रहता है तो इसको ही स्क्यूद है लिगल cross- lógiğe कि आभागां देखो यह रोन इंटरसेक्टिंग साफ्ट का चाहिआ एक साफ्ट यह ए इक साफ्ट यह है видео साफ्ट यह है ठीक है दोनों नौन पैरलल साफ्ट है ठीक है यह रोटेट कर रहा है यह रोटेट कर रहा है तो यह हमने इस उसी साफ से हमने डिजाइन बनाया इसका ठीक है हमें अब हई पॉएट गीर हई पॉएट गाई हुए है इसकी से जैसे और यह साफ्ट जो है इसकी से जैसे तो इंटरसेक्ट नहीं कर रही न और पैरलल भी नहीं है पर अगर आप बेवल गियर को देखोगे बेवल यहां होती हो साफ्ट इस डैर यहां पर हमाज़े तो यह हाइप आप यह कहां से निकल के आया वही वाले कॉंसेट से जो मैंने हाइपर बॉलॉइड बनाया था ना है पर बॉलॉइड उनीक उसी को कॉंसेट को यूज करके यह सारे नौन इंटरसेक्टिंग और नौन परलल स साफ्ट है ओसेट रहता है इसका । तर न हम रा पूर्सेट को के थे है इसको इसको कहते हैं त परपेंडिकूलर रहती है पर नॉन इंटरसेक्टिंग रहती है और नॉन पैरलल है परपेंडिकूलर साफट है इंकी साफ्ट की एकbayक सेज एक दूसरे के परपेंडिकूलर रहें पर नॉन इंट्रसेक्टिंग और नॉन पेरलग है बहुत ही अच्छा खासा है डिरेक्शन रहता है वार्म वील और वार्म गियर का तो बहुत जगा यूज होता है कॉंपैक कंस्ट्रक्शन में कहई आँ यह यह काई यह पोर्षण एक ग्यर स्वाथ बना ठीक और यह साफ्ट स्से इंट्रसेट करती है किस से इस से ठीक है इंट्रसेट करती है पर हाइपोईड गेर हाइपोईड गेर में क्या है इंट्रसेट नहीं करती साफ्ट की एकसे इंट्रसेट नहीं करती और नॉन पैरलल भी रहती है इसमें तो इंट्रसेट करती है जिसे मैंने दिखाया एक इतना स्टेट है पर अगर ज्यादा ऑफ सेट हो गया तो हम उसको उसको को कहते हैं स्पिर्वाइड गेश इसमें कौन ज्यादा है सारा सेम तुस्सें से स्पिरोईड इसमें जाएंphone véhicule Rock Ch और अगर ये बिल्कुलीली था वर्म गयर कैते मैंने में पिछले वाले वीडियो में दिखाये था इस टाइब का वोंगी है कि साफ्ट बिल्कुल परपेंडिकुलर है हमाज एक है दो रेकन पीनियन की बढ़े मेरे बताया था रेकन पीनियन क्या होता है कि जो रेख होता है वह एक होलिजंटल टेवल मालो और उस पर हमने टीथ ऐसे करके काट रखे हैं और पिनियन एक गियर होता है गियर का फॉम होता है या इस पर गियर ले लो या हैलिकल गियर ले लो कोई सभी इस पर गियर है यह होता है दो दो ही गियर होते है इस पर हो इस पर टाइप का इस पर मतलब की टीथ आपको स्टेट कटे वे मिलेंगे साफ्ट की एकसिस के हैलिकल मतलब की टीथ आपको आपकोँ दो और एंगिल पर अंगिल पर मिलेंगे घर्ष की चरल केशिए तो यह סब टीबस टेंगें पर रूंस फेमने टीथ काते वेगां वह और यह को सेथ हमने आखेना है गोटरी शॉटा पर उसको त्रांसलेटरी मोशन में करन आ या तो ट्रांसलेटरी मोशन होता है उसको रोटरी मोशन में करणवर्ट करना तो मैंने कहा ना रैक इजे सेग्मेंट ऑफ गियर ऑफ इंफानाइड डायमेटर जिवर इच वाला पोर्सन इसो रैक कहते है रैक को आप तो सुनामी सुनों को रैक ई Whit सुनाक टेविल की तो इस बिसें युडियो और उसमा आपको टीत अपने से तो कह यहां जहां पर हमको रोटरी मोशन को ट्रांसलेटरी मोशन में करना यह जब गधा दिए एक एदेहे हो यह मैना दिखा दिया है के को रोटरी मोशन को या आपको तो अगर आपको त्यूंगी बता है कि ऐसे होते हैं क्लासिफिकेशन ठीक है कौन-कौन से टाइप की होते हैं वहना तो बहुत बढ़ा है ठीक है कभी बताएंगे तो मैं अभी गियर कमें पड़ा इसके के बाद हमें गियर की टर्मिनोलोजी और इसके डिजाइन बताऊंगा क्योंकि मुझे मुझे मसीन डियाइन कोशिट कराना है मसीन डियाइन हम तो केवल गेट के हिसाब से पढ़ ले हैं तुम जाहता के आएगा कोश्चन डिजाइन के ऊपर ठीक है मसीन डियाइन में इस पर गेर का आएगा ठीक है और कुछ जादा कोश्चन आता नहीं है है थो मसीन डियाइन करेंगे ठीक है थैंक यू